जै माता दी आज करवा चौथ पर आईए सुनते हैं चौथ माता की यह कहानी एक बुढ़ी अम्मा के ग्वालिया बाचलिया नाम का एक बेटा था बुढ़ी अम्मा अपने बेटे से बहुत प्यार करती थी और उसके लिए बारह महीने की चौथ के ब्रतकिया करती थी बुढ़ी अम्मा का बेटा हमेशा लकड़ी काट कर लाता और दोनों मा बेटे बाजार में लकड़िया बीचकर अपना गुजारा करते थे बुढ़ी अम्मा रोजाना लकड़ियों में से कुछ लकड़ी अलग रख देती थी और चौध के दिन बेटे से छुपकर उन्हें बेचकर सामान लाती और पाथ चुर्मे के लड़ू बनाती एक लड़ू अपने बेटे को खिलाती और एक लड़ू खुद खाती थी अपनी परोशन के पास गया उसने देखा परोशन ने चुर्मा बना कर रखा था उसने परोशन से पूछा कि आज कौन सा तेवहार है कि आपने चुर्मा बनाया है परोशन बोली कि मैंने तो आज ही बनाया है आपकी मा तो हर चोथ के दिन चुर्मा बनाती है आपको खाने के लिए नहीं देती है क्या तो बेटे ने कहा हाँ देती तो है फिर पडोसर ने बूरी अम्मा के बेटे से कहा कि आप जो लकडिया काट कर लाते हो उनमें से कुछ लकडिया आपकी मा छुपा कर बेचती है और उनहीं लकडियों से मिलने वाले पैसे से चुर्मा बनाती है बेटा अपनी मा के पास गया और बोला कि मा मैं इतनी मिहनत से लकडिय लेकर आता हूं और तुम चुर्मा बना बना कर खा जाती हो तो या तो आप मेरे को छोड़ दो या फिर चौथ माता के ब्रत को छोड़ दो मा बोली की बेटा मैं तो यह ब्रत तुम्हारे लिए ही करती हूं तुम्हें छोड़ सकती हूं लेकिन चौथ माता के ब्रत को नहीं छोड़ सकती बेटा घर छोड़ कर जाने लगा तो माने कहा बेटा तू जा तू रहा है लेकिन यह कुछ अनाज है जिसे मैंने चोथ माता की कहानी सुनी है यह लेकर जा और जब भी संकर्टाए तो चोथ माता का नाम लेकर कुछ दाने वहां डाल देना बेटे ने सोचा की यह तो जूट है लेकिन कोई बात नहीं उसने वह अनाज के दाने रख लिये और घर से चल पड़ा वह घर से थोड़ी ही दूर गया था कि उसने देखा खून की नदी बह रही थी और कहीं से भी रास्ता नजर नहीं आ रहा था उसने चौथ माता का नाम लिया और थोड़ी सी अनाज के दाने वहां डाल दिये और कहा ही चौथ माता अगर आप सच्ची हैं तो यहां रास्ता हो जाए इतने में ही नदी सूख गए और वहां रास्ता हो गया वह आगे बढ़ा और जंगल में पहुच गया थोड़ी देर में रात हो गई और जंगल में जंगली जानवर बोलने लगे उसे बहुत डर लगा तो उसने चौथ माता का नाम लेकर वहां पर कुछ हनाज के दाने डाले और कहा ही चौथ माता मुझे रास्ता दिखाओ बरना यह जानवर मुझे खा जाएंगे इतने में ही रास्ता मिल गया चलते चलते वह एक राजा के नगर में पहुच गया वहां का राजा हर मही ने एक आदमी की बली देता था जब वह एक बुढ़ी अम्मा के घर गया तो देखा की बुढ़ी अम्मा पूरी बनाती जा रहे थी और रोती जा रहे थी तो उसने पूछा की हे पूड़ी माई रोक क्यों रही हो तो वो ही अम्मा ने कहा कि मेरा एक ही बेटा है और आज उसे राजा के पास बली देने के लिए जाना पड़ेगा यह पूड़िया में उसी के लिए बना रही हूँ तो लड़के ने कहा कि आप यह पूड़िया मुझे दे दो मैं आपके बेटे के बदले राजा के यहां बली देने चला जाओंगा बुड़ी अम्मा ने उसे पूड़िया दे दे राद को सोते समय उसने अम्मा सी कहा कि जब भी राजा का बुलावा आये तो आप मुझे बता देना आधी राद को राजा का बुलावा आया तो बुड़ी अम्मा सोचने लगी कि पर आए बेटे को मैं बली चढ़ाने के लिए कैसे भेजूं इतने में ही वह उठ गया और बुड़ी अम्मा को बोला कि मेरा थैला और मेरा लाठी दे दो बुड़ी अम्मा ने सोचा कि आज तक कोई वापस नहीं आया यह भी नहीं आयेगा राजा के आदमी उसे ले गए और आवा में उसकी छिनाई कर दी तब उसने चौथ माता का नाम ले कर कहा यह चौथ माता आपने पहले भी दो संकत टाले हैं तो यह संकत भी टाल देना इतने में ही आमा पक्कर तयार हो गया दो तिन दिन बाद आमा के पास बच्चे खेल रहे थे उन्होंने आमा पर पत्थर मारा उसमें से आवा जाए बच्चे राजा के पास जाकर बोले की राजा जी आमा पक गया है राजा ने सोचा की छा महिने में आवा पक्ता था तीन दिन में ही आवा कैसे पक गया राजा के आदमी ने वहाँ जाकर देखा तो वहाँ पर सोने चादी के कलस हो गए जब उनको उतारने लगे तो अंदर से आवा जाई की धीरे धीरे उतारो अंदर मानस है राजा के आदमी बोले कि इसमें तो कोई भी नहीं बोलता था आज पहली बार कौन बोलने लग गया कोई भूत बोलने लग गया है क्या आवा के अंदर जाकर देखा तो अना जुगा हुआ था राजा के आदमी को उसने सारी बात बताई तो राजा आये और पूछा कि तुम कौन हो और तुम बच कैसे गए तो वह बोला कि मेरी मां चौथ के ब्रत करती है मैं तो चौथ माता के प्रभावशी बच गया राजा को उस पर यकीन नहीं हुआ तो राजा ने उसकी परिछा लेने की सोची राजा उससे बोला कि तु एक घोड़े पर चढ़ जा और मैं दूसरे घोड़े पर चढ़ जाओंगा तेरे हाथ पर रसी से बाद देंगे अगर रसी खुल कर मेरे में बच जाएगी तो चौथ माता सची है तो राजा और वह लड़का दोनों घोड़े पर बैठ गए उसने थोड़ी सी अनाज के दाने डाल कर कहा हे चौथ माता मेरी लाज रखना इतने में ही उसकी रसी खुल करके राजा के में बढ़ गए राजा जी ने सोचा की चौथ माता तो हैं सची उन्होंने अपनी बेटी की साधी उसके साथ कर दी वह वहीं रहने लगा बहुत दिनों बार उसने कहा की आज हमारे गाउं की तरब बिजली चमक रही है तो राणी ने पूछा आपके गाउं भी है तो वह बोला की मेरी एक मा भी है हम अब अपने देश चलेंगे राजा जी ने उन्हें बहुत सारा धन दे कर बिदा कर दिया दूसरी तरब बुढ़िया माई से लकड़ी तो करती नहीं थी इसलिए वह गोबर चुनकर उसे सुखा कर बेचकर अपना गुजारा करती परोसर ने उनके बहु बेटे को आता देखकर बोला बुढ़िया माई तेरे बेटे बहु आ रहे हैं और बहुत सारा धन लाए हैं बुढ़िया माई ने बोला मेरे कर में बेटा कहा था एक बेटा था जिसको तूने लगा सिखा कर भेज दिया पर बुढ़िया मा का मन नहीं माना और उसने उपर चड़ कर देखा तो सच में ही उसके बेटे बहु आ रहे थे बेटे बहु आने के बार बुढ़िया मा का आशिरबाद लेने लगे और कहा कि हम चोथ माता के प्रभाव से ही बचे हैं तब सारी नगरी में धोल नगारे बजाकर कहा कि बेटे की मा और उसकी पतनी सब कोई चोथ का ब्रद करें तेरह नहीं तो चार चार नहीं तो दो तो सब ही करें हे माता जैसे बुर्या माई के बेटे का संकट काटा वैसे ही सब का संकट काटना कहते को सुनते को सब को अपना आसिर बात देना जै चोथ माता की